हेलो एवरीवन, मेरा नाम है अभिषेक मैनवाल और आपका स्वागत है manwal's physics में। ठीक है, आज हम बात करेंगे टाइप्स ऑफ कैपेसिटर्स की। लास्ट लेक्चर में हमने बात कर ली थी कैपेसिटेंस और एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग देख ली थी कि कैपेसिटर्स क्या होते हैं और कैपेसिटेंस क्या होता है। ठीक है, लास्ट लेक्चर का अगर मैं थोड़ा सा रिकैप करूँ तो मैंने उसमें फाइनली बताया था एक पैरेलल प्लेट Capacitor के बारे में। ठीक है, कुछ इस तरह का वो स्ट्रक्चर था और यहाँ पे हमारे पास उसकी कैपेसिटेंस आ गई थी A epsilon naught upon D, A epsilon naught upon D उसकी कैपेसिटेंस आ गई थी पैरेलल प्लेट Capacitor के केस में। ठीक है, अब हम आज इसी में आगे बढ़ते हुए देखेंगे कि टाइप्स क्या होते हैं अलग-अलग। हम मेनली दो तरह के कैपेसिटर्स को पढ़ेंगे, पहला होगा स्फेरिकल Capacitor, दूसरा होगा Cylindrical Capacitor। ठीक है, देखिए इसमें एक बेसिक चीज़ क्या थी हमारे पास, जब पैरेलल प्लेट Capacitor था हमारे पास ये प्लेट्स थी दो, इसके ऊपर प्लस चार्ज था, इसके ऊपर माइनस था, ये कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर था। यहाँ पे प्लस चार्ज था, यहाँ पे माइनस चार्ज था और हमने इसके बीच में देखा था पोटेंशियल डिफरेंस। फिर हमने बोला था कि Q is directly proportional to V, यहाँ से हमने बोल दिया था Q equals to C V, जो C क्या था, कैपेसिटेंस था। हमने यहाँ से बात स्टार्ट की थी। अब ये बेसिक, ये बेसिक अंडरस्टैंडिंग ही आगे बढ़कर हमारी दूसरी चीज़ों में हमें हेल्प करेगी। यही चीज़ आगे इस्तेमाल होगी, बस उसका स्ट्रक्चर बदल जाएगा और कुछ नहीं है। देखिए पहला केस मेरा होगा स्फेरिकल Capacitor का। पहला केस मेरा होगा स्फेरिकल Capacitor। तो स्फेरिकल Capacitor एक बहुत इजी और अच्छा टॉपिक है, स्फेरिकल Capacitor। ठीक है, अब देखो स्फेरिकल Capacitor का स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके का होता है कि इसमें एक स्फीयर तो बड़े वाला स्फीयर होता है, ये कंडक्टिंग स्फीयर ही है, जैसे उसमें मेटल प्लेट्स यूज, यूज़ की थी हमने, तो इसमें दो हम मेटल के स्फीयर्स यूज़ कर रहे हैं, एक बाहर और एक ये अंदर। ये दोनों होलो स्फीयर्स हैं, ये दोनों होलो स्फीयर्स हैं। ठीक है, अब ये दो स्फीयर्स हो गए। अब जो ये छोटे वाला स्फीयर है इसका रेडियस हम कंसिडर कर रहे हैं, इसका रेडियस भाई ए है, और जो बड़े वाला स्फीयर है इसका रेडियस हम बी कंसिडर कर रहे हैं। ठीक है, अब देखो हमें कंडक्टर्स की प्रॉपर्टीज से पता है कि भाई अगर हम कंडक्टर्स की बात करते हैं, कंडक्टिंग शेल की बात करते हैं अगर हम, तो इलेक्ट्रिक फील्ड इनसाइड क्या होती है, इलेक्ट्रिक फील्ड इनसाइड ज़ीरो होती है, हमें पता है। ये कंडक्टिंग शेल्स की प्रॉपर्टी है। ठीक है, ये गॉस लॉ से प्रूव होती है। ये इतनी बात हमें पता है कि जो भी कंडक्टर होगा जो अंदर से होलो होगा उसके अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू ज़ीरो होगी, यानी ई इन, ई इनसाइड ज़ीरो होगा। ठीक है, अब देखो मैं एक चीज़ बोल रहा हूँ, अब जो ये छोटे वाला स्फीयर है, इस पूरे स्फीयर पे जो कंडक्टिंग स्फीयर है, इस पूरे स्फीयर पे माइनस क्यू चार्ज है, यानी negative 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 negative, ये इतना मैग्नीट्यूड है इसका माइनस क्यू। ठीक है, जो बड़े वाला स्फीयर है उसके पूरे स्फीयर के ऊपर पॉजिटिव क्यू चार्ज है, उस पूरे स्फीयर के ऊपर पॉजिटिव क्यू चार्ज है, ठीक है। इस पूरे स्फीयर के ऊपर पॉजिटिव क्यू चार्ज है, ये पॉजिटिव क्यू हो गया, अंदर वाले पे नेगेटिव क्यू हो गया, ठीक है। अब देखो इसमें दो केसेस में इलेक्ट्रिक फील्ड ज़ीरो होंगी। एक तो हमने बताया कि ये एक शेल है छोटी वाली, तो इस शेल के अंदर, यहाँ पे अंदर, यानी जब आर जो होगा लेस देन ए होगा, यानी रेडियस जो होगा वो लेस देन ए, मतलब इस छोटे वाले गोले के अंदर है हम, तो इस केस में तो इलेक्ट्रिक फील्ड ज़ीरो होगी, इलेक्ट्रिक फील्ड ज़ीरो होगी। अभी मैंने बता दिया है जो स्फेरिकल कंडक्टर्स या शेल्स होते हैं उनके अंदर जो वो होती है इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू वो ज़ीरो होगी, अभी बात हुई है, ठीक है, अभी इतनी बात हुई है। एक सेकेंड ज़रा, शायद ये ऊपर ना जा रहा हो यार, जस्ट सेकेंड, ठीक है सही है। देखो अभी इतनी बात हुई है, हमने क्या बोल दिया कि आर जब लेस देन ए, मतलब इस छोटे वाले गोले के अंदर है, हम इस छोटे वाले गोले के अंदर है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू कितनी होगी, ज़ीरो होगी। अब जब हम आर ग्रेटर देन बी हैं, मतलब हम इस बड़े वाले गोले से भी बाहर हैं, ये बड़े वाला गोला इतना है, छोटे वाला गोला इतना है, उसके अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड ज़ीरो, बड़े वाला गोला इतना है, उसके बाहर भी इलेक्ट्रिक फील्ड ज़ीरो। कैसे? देखो जब हम इलेक्ट्रिक फील्ड बाहर की बात कर रहे हैं, इस बी से भी बाहर की, अगर हम उसमें गॉस लॉ लगाएं, E dot S equals to Q total upon epsilon naught, total charge कितना बैठ रहा है इसके अंदर, प्लस क्यू माइनस क्यू। अगर हम किसी भी बाहर एक पॉइंट की बात कर रहे हैं उसके कोरस्पॉन्डिंग हम गॉसियन, गॉसियन सरफेस ड्रॉ करेंगे, और जब हम वो सब चीज़ें लगाएंगे तो टोटल चार्ज यहाँ पे ज़ीरो आएगा, जिसकी वजह से ये इलेक्ट्रिक फील्ड ज़ीरो आ जाएगी, क्योंकि इसमें सरफेस एरिया तो ज़ीरो नहीं होगा उस केस में यार, सिंपल सी बात है, इलेक्ट्रिक फील्ड ही ज़ीरो होगी। यानी आर ग्रेटर देन बी के लिए भी इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू ज़ीरो हो गई, ठीक है, आर ग्रेटर देन बी के लिए भी इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू मेरी ज़ीरो हो गई। मतलब दो केसेस हो गए मेरे पास, R less than A, R greter than B, दोनों केसेस के लिए इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू ज़ीरो है, ठीक है। यानी जो भी इलेक्ट्रिक फील्ड, जो भी इलेक्ट्रिक फील्ड एग्जिस्ट करेगी वो मेनली यहाँ पे करेगी, इसके बीच में, यहाँ पे ए आर जब ए से बड़ा होगा और बी से छोटा होगा, मतलब जो ये, ये वाला रीजन है पूरा, इसमें मेरी इलेक्ट्रिक फील्ड एग्जिस्ट करेगी, और वो इलेक्ट्रिक फील्ड कुछ इस तरीके से एग्जिस्ट करेगी, वो पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ उसकी डायरेक्शन होगी, जस्ट अ सेकेंड, सेंटर की तरफ उसकी डायरेक्शन होगी पॉजिटिव से नेगेटिव, इस तरीके से इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन होगी, इस तरीके से इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन होगी, ये इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन होगी, ठीक है। यानी इलेक्ट्रिक फील्ड जो भी एग्जिस्ट कर रही है वो इसके बीच में एग्जिस्ट कर रही है, ना बाहर ना अंदर, मतलब ना अंदर ना बाहर, सिर्फ इसके बीच में यहाँ पे एग्जिस्ट करेगी इलेक्ट्रिक फील्ड। इतनी बात क्लियर है। अब देखो जो ये इलेक्ट्रिक फील्ड इसमें एग्जिस्ट कर रही है, हम उसकी इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू निकाल सकते हैं। वो इलेक्ट्रिक फील्ड की अगर मान लो सपोज मुझे इस सेंटर से इस पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू चाहिए, तो मैं यहाँ से एक सिंपल सिंपल इसको आर रेडियस मान लेता हूँ और इस पॉइंट के कोरस्पॉन्डिंग, इस पॉइंट के कोरस्पॉन्डिंग मैं एक गॉसियन सरफेस ड्रॉ कर सकता हूँ। गॉस लॉ से ही होगा ये। गॉस लॉ का एप्लीकेशन यूज़ करते हुए हम इस पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड भी निकाल सकते हैं। तो यानी इलेक्ट्रिक फील्ड मुझे इसके लिए चाहिए, इस डिस्टेंस के लिए निकाल सकते हैं इजीली। कैसे निकलेगी देखो, अगर मैं यहाँ पे लगाऊँ ये E dot S equals to Q total upon epsilon naught. अब देखो, जब हम, मैं इस गॉसियन सरफेस की बात कर रहा हूँ जो आर डिस्टेंस पे है, इस गॉसियन सरफेस में केवल ये वाला चार्ज इनक्लोज है जिसका मैग्नीट्यूड कितना है क्यू, यानी यहाँ पे क्यू टी की वैल्यू मैं क्यू लूँगा अपॉन एप्सिलॉन not, ठीक है। यानी ई, ई इंटू, अब देखो ये एक स्फीयर है, ये डॉटेड वाला, ब्लैक डॉटेड वाला एक स्फीयर है। स्फीयर का सरफेस एरिया क्या होगा, four pi R square equals to Q upon epsilon naught. ये मेरे पास इतना रिजल्ट आ गया है, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ से इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू को निकालना चाहूँ तो ईजिली आ जाएगी, यहाँ पे कैपिटल क्यू आएगा one upon four pi epsilon naught capital Q upon R square. ये मेरे पास इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू आ गई कहाँ पे, इस बीच वाले रीजन में। इस बीच वाले रीजन में मैंने इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू ये निकाल ली है, ठीक है। अब देखो जो मैंने स्टार्टिंग में बताया था, जैसे मैंने पैरेलल प्लेट Capacitor में पढ़ा था कि ये प्लस चार्ज था, ये नेगेटिव चार्ज था, इसके बीच में मैंने पोटेंशियल डिफरेंस देखा था। ऐसे ही तो यहाँ है, एक, अ, पॉजिटिवली चार्ज शेल बाहर है, एक नेगेटिवली चार्ज शेल अंदर है। उन दोनों शेल के बीच में यहाँ पे इस रीजन में अगर मैं पोटेंशियल निकाल लूँ तो मेरा काम हो जाएगा लगभग, ठीक है। तो अब सारा तामझाम जो होगा वो पोटेंशियल निकालने का होगा, ठीक है। अब देखो एक लेक्चर में, जो शायद इससे पिछले से पिछला लेक्चर है, उसमें मैंने इलेक्ट्रिक फील्ड और पोटेंशियल में रिलेशन डिराइव किया था, जो कि आया था E equals to minus D V by D R, और इससे एक रिलेशन और आ गया था मेरा V equals to minus E dot D R, ऐसा कुछ रिलेशन आया था, ये आया था, आप पिछली वीडियोस में देख सकते हैं, अगर नहीं देखा है तो ये होता है। Electric field equals to this, और पोटेंशियल हम ऐसे निकाल सकते हैं E dot D R negative में, ठीक है। अब इसी का इस्तेमाल करके हम पोटेंशियल निकालेंगे इसके बीच में, इस पॉजिटिव और नेगेटिवली चार्ज स्फेरिकल शेल के बीच में हम पोटेंशियल निकालेंगे, ठीक है। यहाँ से मैं हटा देता हूँ उसको। अब देखो मैंने क्या बोला, इस, इस फॉर्मूला का यूज़ करेंगे हम, तो V equals to minus E dot D R. अब देखो इंटीग्रेशन किसमें होगा, डी आर में होगा, यानी आर इस लेंथ में होगा, सेंटर से आर यहाँ पे लेंथ है। ये आर कहाँ से कहाँ तक चाहिए, देखो हमें चाहिए पोटेंशियल इस रीजन में, जो इसका बीच का रीजन है, यानी आर की वैल्यू जहाँ पे इस रीजन में चाहिए मुझे, आर की वैल्यू ए से स्टार्ट होगी और बी तक जाएगी, ये ए है और बी तक जाएगी, यानी इनिशियल लिमिट ए होगी, फाइनल लिमिट बी हो गई। इतनी बात क्लियर है। अब देखो इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन, सपोज मैं इस पॉइंट की बात करता हूँ, इस पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन अंदर की तरफ है ऐसे, इस पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन ये है, ठीक है। और इसी पॉइंट पे, और इसी पॉइंट पे अगर मैं डी आर की डायरेक्शन देखूँ, आर की डायरेक्शन मतलब जिस डायरेक्शन में आर बढ़ रहा है, आर की डायरेक्शन ये हो गई, यानी आर और इलेक्ट्रिक फील्ड के बीच में जो एंगल बना वो 180 डिग्री का बना, वो 180 डिग्री का बना, यानी angle between electric field and D R vector is 180 degree, ठीक है ना। एक तरह से ये इलेक्ट्रिक फील्ड है और ये डी आर है, तो इन दोनों के बीच में एंगल कितना है, 180 डिग्री है ना। तो यही केस यहाँ पे हो रहा है। तो अगर 180 डिग्री है तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, negative E D R cos 180 degree, ये ए टू बी, और ये कॉस 180 माइनस वन होगा तो ये पॉजिटिव हो जाएगा पूरा, तो A to B E D R, ठीक है, A to B E D R. यहाँ पे कॉस 180 कितना हो जाता है, ये माइनस वन हो जाएगा, ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, और मेरे पास अभी के लिए इतना रिलेशन आ जाएगा। इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू अभी मैंने निकाल के रखी थी, वो क्या थी, one upon four pi epsilon naught Q upon R square. ये वैल्यू मैं यहाँ पे पुट कर दूंगा। अगर मैं ये वैल्यू यहाँ पे पुट करूँगा तो A to B one upon four pi epsilon naught Q upon R square D R और ये वी, ठीक है, Q upon four pi epsilon naught को मैं बाहर ले सकता हूँ, ये ए टू बी और ये one upon R square D R. देखो इसका इंटीग्रेशन सिंपल है, इसका इंटीग्रेशन सिंपल है, आर की पावर माइनस टू है तो इंटीग्रेशन के बाद आर की पावर मैं पूरा लिख देता हूँ उसको Q upon four pi epsilon naught. ये क्या बनेगा, आर की power minus two plus one upon minus two plus one. Limits क्या लगेंगी, ए टू बी, यानी ये आ जाएगा मेरे पास माइनस के Q upon four pi epsilon naught, ये माइनस वन आएगा ना, और ये one upon R A to B. मैं लिमिट्स रखूँगा इसमें, जब मैं लिमिट्स रखूँगा तो यहाँ से वी मेरा आ जाएगा minus Q upon four pi epsilon naught one upon B minus one upon A. ये नेगेटिव मैं अंदर मल्टीप्लाई कर देता हूँ तो Q upon Four pi epsilon naught one upon A minus one upon B. ये मेरे पास इसका रिजल्ट आ गया है, यानी ये मेरे पास वी आ गया है। अभी मेरे पास ये वी आया, ठीक है। अब देखो ये हटाता हूँ ऊपर से मैं, बस ये हो गया है, ये कंप्लीट हो गया लगभग। मुझे पता है कि Q equals to C V होता है, ठीक है। अगर मैं इस Q को यहाँ पे रहने दूँ और पूरा इधर भेज दूँ, यानी V, जैसे ये मेरे पास इक्वेशन लिखी हुई है, दोबारा लिख देता हूँ मैं इसको, Q upon four pi epsilon naught one upon A minus one upon B. अगर मैं Q इधर ही रहने दूँ, मतलब Q अकेला छोड़ के ये पूरा इसके साथ भेज दूँ, तो मेरे पास क्या बचेगा। देखो अगर मैं Q अकेला छोड़ूँ, ये अकेला छूटा तो four pi epsilon naught, four pi epsilon naught upon one upon A minus one upon B into V आ जाएगा। ये पूरा नीचे वाला इधर गया था। देखो अब Q equals to C V, ये इक्वेशन वन मानो, ये इक्वेशन टू मानो। अगर मैं वन और टू इक्वेशन को कंपेयर करूं, अगर मैं वन और टू इक्वेशन को कंपेयर करूं तो मेरे पास ये जो मसला बन रहा है इतना, ये जो मसला बन रहा है ये कैपेसिटेंस C है, यानी मेरे पास C क्या आ गया यहाँ से four pi epsilon naught, four pi epsilon naught one upon A minus one upon B, या फिर इसको ऐसे लिख दो four pi epsilon naught A B upon B minus A. तो ये मेरे पास कैपेसिटेंस आ गया स्फेरिकल कैपेसिटर वाले केस में। स्फेरिकल कैपेसिटर वाले केस में मेरे पास ये कैपेसिटेंस आ गया है, इजी है। तो ये था हमारा स्फेरिकल कैपेसिटर फर्स्ट केस, ठीक है। ये समझ में नहीं आया तो बैक करके आप लोग देख सकते हैं, बाकी ये इतना ही है स्फेरिकल कैपेसिटर। इससे अगला केस जो है वो है Cylindrical Capacitor का, वो है Cylindrical Capacitor. देखो Cylindrical Capacitor भी सेम इसी तरीके से है, उसमें और कोई चेंज नहीं है। देखो क्या चेंज है मैं बता देता हूँ। सेकंड केस मेरा है Cylindrical Capacitor, सेकंड केस है Cylindrical Capacitor, ठीक है। अब देखो उसमें हमने दो कॉन्सेंट्रिक स्फेरिकल शेल लिए थे, इसमें दो को एक्सियल सिलेंडर्स लेने हैं। एक तो बड़ा बाहर वाला सिलेंडर, ये बाहर वाला सिलेंडर हो गया एक तो, ठीक है, और एक अंदर वाला ये छोटा सिलेंडर हो गया, ये लो भाई एक ये रहा।
ठीक है, ये दो सिलेंडर्स ले लिए मैंने कोएक्सियल। कोएक्सियल का मतलब सेम एक्सिस है इनकी, लेकिन इनके रेडियस अलग अलग हैं, बस एक्सिस सेम है, रेडियस अलग अलग है। इसका रेडियस ए है, इसका रेडियस बाहर वाले का बी है, ठीक है। इस पे बाहर वाले पे जैसे पिछली बार की तरह पॉजिटिव चार्ज है, ये पूरा, ये पूरा पॉजिटिवली चार्ज है, और इस बार हमें इसमें लीनियर चार्ज डेंसिटी दे रखी है लैम्डा प्लस लैम्डा, और अंदर वाले के लिए ऐसे ही नेगेटिव है, अंदर वाले के लिए ऐसे ही नेगेटिव है, और नेगेटिव लैम्डा चार्ज डेंसिटी दे रखी है इसकी लीनियर चार्ज डेंसिटी। ये इसकी कॉमन एक्सिस है दोनों की, ये दोनों की कॉमन एक्सिस है, ठीक है। I hope ये ड्राइंग सही बनी होगी, कोशिश करूँगा यार इतनी और अच्छी बन सके इससे, लेकिन अभी के लिए इतनी काफ़ी है, ठीक है। अब देखो Cylindrical Capacitor का कुछ इस तरीके का तामझाम है, लगभग सिमिलर है, बस उस केस में मेरा जो था वो स्फेरिकल था, और वो कौन, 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 उसमें दो स्फीयर्स लिए थे हमने, उसमें दो स्फीयर्स लिए थे जो कंसेंट्रिक थे, कंसेंट्रिक स्फीयर्स लिए थे हमने उसमें, ठीक है। अब इस केस में हमने क्या लिया, सिलेंडर लिया। जस्ट ए सेकंड यार, पानी पी लूँ मैं यार। देखिए इस केस में मेरे पास दो सिलेंडर्स हैं, ठीक है। बाहर वाले सिलेंडर के पास प्लस लैम्डा चार्ज डेंसिटी है, अंदर वाले के पास minus lambda linear charge density है। अब इस केस में भी ये कंडक्टर्स ही हैं, तो कंडक्टर्स हैं तो सीधी सीधी सी बात है भाई कि जो <clears throat> जब case R less than A होगा तो इलेक्ट्रिक फील्ड ज़ीरो होगी, जब case R greater than B होगा तब भी इलेक्ट्रिक फील्ड ज़ीरो होगी। ये केस सेम रहेगा इस वाले में, ठीक है। ये पिछली बार जैसी बात है, ठीक है। यानी जो भी इलेक्ट्रिक फील्ड एग्जिस्ट करेगी वो आर ग्रेटर देन ए और लेस देन बी के केस में करेगी इलेक्ट्रिक फील्ड एग्जिस्ट। जो भी इलेक्ट्रिक फील्ड होगी वो इस पूरे रीजन में होगी, ठीक है, इस पूरे रीजन में होगी, इस वाले में, इस वाले में जो भी इलेक्ट्रिक फील्ड होगी। अब उस इलेक्ट्रिक फील्ड को मैं निकाल सकता हूँ, बिल्कुल निकाल सकता हूँ। सपोज इस पॉइंट पे मुझे इलेक्ट्रिक फील्ड की बात करनी है, ये पॉइंट इससे आर डिस्टेंस पे है। अगर इस पॉइंट की बात कर रहा हूँ तो इस पॉइंट के कोरस्पॉन्डिंग मैं एक गॉसियन सरफेस ड्रॉ कर सकता हूँ, मैं एक गॉसियन सरफेस ड्रॉ कर सकता हूँ, कर सकता हूँ। ये मैंने कर दिया, यानी मैंने यहाँ पे एक सिलेंड्रिकल गॉसियन सरफेस ड्रॉ किया। ये जो ग्रीन कलर से दिख रहा है ये सिलेंड्रिकल गॉसियन सरफेस है, ठीक है। अब देखो ये वाली चीज़ हम करके आए हैं पहले सिलेंडर वाला, मैं इसको फटाफट कर रहा हूँ। अगर मैं इलेक्ट्रिक फील्ड इस पॉइंट पे पाना चाह रहा हूँ तो इलेक्ट्रिक फील्ड सिर्फ इस कर्व सरफेस पे होगी, ऊपर नहीं होगी, नीचे नहीं होगी। ये हमने सॉल्व किया हुआ है पहले, इसलिए मैं जल्दी थोड़ा चल रहा हूँ इसमें। ई E into S equals to Q total upon epsilon naught. इसमें क्यू टोटल क्या रहेगा? ये माइनस लैम्डा के कोरस्पॉन्डिंग चार्ज है, यानी लैम्डा क्या होता है? चार्ज पर यूनिट लेंथ, इसकी लेंथ एल है, कैपिटल एल, इसकी लेंथ कैपिटल एल है, जो सिलेंडर की लेंथ है वो कैपिटल एल है। और मेरा लैम्डा क्या होगा? चार्ज पर यूनिट लेंथ। तो यहाँ से लैम्डा, अगर मैं क्यू को लिखना चाहूँ, क्यू क्या हो जाएगा? लैम्डा इंटू एल, बिल्कुल ठीक है। क्यू टोटल कितना होगा अंदर इसमें? क्यू टोटल सपोज इस लैम्डा के कोरस्पॉन्डिंग माइनस क्यू चार्ज था इसमें, और उस क्यू को मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ lambda into L upon epsilon naught. तो E into surface area, curved surface area, two pi R L equals to lambda L upon epsilon naught. तो यहाँ से मेरी इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू आ गई lambda upon two pi epsilon naught R. ये हम लोगों ने पहले भी डिराइव किया था, पहले जब हम पढ़ रहे थे लीनियर चार्ज डेंसिटी वगैरह, तब हमने ये वाला एक्सप्रेशन डिराइव कर दिया था। ठीक है, इतना एक्सपी-, इतना एक्सप्रेशन आ गया है हमारा। अब यानी ये इलेक्ट्रिक फील्ड इस पूरे रीजन में है, इस पूरे रीजन में, ठीक है। अब मैंने जैसे पिछली बार की तरह वही बात करते हैं, जैसे पैरेलल प्लेट में ये पॉजिटिव चार्ज था, ये नेगेटिव चार्ज था, इसके बीच में हमने पोटेंशियल डिफरेंस देखा था। ऐसे ये एक प्लेट की तरह है, ये अंदर वाली एक प्लेट की तरह है, इसके बीच में हम पोटेंशियल डिफरेंस देखेंगे। और उस पोटेंशियल डिफरेंस को निकालने के लिए हमने एक बहुत सुंदर सी फॉर्मूले की बात की थी, वो क्या था? Minus integration E dot D R, ठीक है, इसकी बात की थी। इसकी हेल्प से हम इस रीजन में क्या निकाल सकते हैं? पोटेंशियल निकाल सकते हैं। इस रीजन में इसकी वजह से हम पोटेंशियल निकाल सकते हैं, तो बढ़िया है। अब देखो हम निकालते हैं पोटेंशियल, ये, ये पूरा हटा रहा हूँ मैं यहाँ से। अगर मुझे इलेक्ट्रिक फील्ड पता है तो ये V equals to minus E dot D R की बात कर रहा हूँ। अब डी आर कैसे जा रहा है देखो, डी आर वही पिछली बार की तरह आर ए से शुरू हो रहा है और बी तक जा रहा है। इस रीजन में मुझे पोटेंशियल निकालनी है, यानी initial limit A, final limit B, ठीक है। जो मेरी इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू आई है, जो मेरी इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू आई है वो क्या है? Lambda upon two pi epsilon naught R, ठीक है। इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन पिछली बार की तरह अंदर की तरफ होगी, अंदर की तरफ होगी, अंदर की तरफ, अंदर की तरफ, अंदर की तरफ, पूरी इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन अंदर की तरफ होगी। यानी अगर इस एक पर्टिकुलर पॉइंट की बात करें तो इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन ये है और आर की डायरेक्शन ये है, मतलब डी आर की डायरेक्शन ये है, इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन ये है। इनमें वापस 180 डिग्री एंगल, तो यानी ई और डी आर में 180 डिग्री एंगल पिछली बार की तरह, तो वापस से ये A to B E D R cos 180 degree, यानी A to B E D R आ गया है, A to B E D R आ गया है मेरा, ठीक है। अब मैं ई की वैल्यू पुटअप करता हूँ उसमें। ई की वैल्यू क्या थी, lambda upon two pi epsilon naught R और ये डी आर और ये D R initial limit A final limit B, ठीक है। देखो अब इसमें से lambda upon two pi epsilon naught बाहर ले सकता हूँ और integration A to B one upon R D R. जब भी ऐसा इंटीग्रेशन होता है one upon x D x one upon R D R, तो इसका सिंपल सिंपल इंटीग्रेशन का आंसर आता है L N x, L N x log base E वाला एक्स। तो lambda upon two pi epsilon naught यानी एल एन आर और ये ए टू बी। इसको सिंपली मैं लिख सकता हूँ ये lambda upon two pi epsilon naught, ये आ जाएगा L N B minus L N A, और ये L N B minus L N A से हम, अ, लॉग की प्रॉपर्टीज़ यूज़ करते हुए इसको हम सीधा सीधा लिख सकते हैं lambda upon two pi epsilon naught L N B upon A, L N B upon A, इतना आ गया मेरे पास। अब देखो लैम्डा क्या था, चार्ज पर यूनिट लेंथ, उस लैम्डा की वैल्यू यहाँ पे पुटअप कर देते हैं। चार्ज पर यूनिट लेंथ ऐसे लिख दूंगा इसको two pi epsilon naught L और ये L N B upon A, L N B upon A, यानी ये वी आ गया मेरा, यानी ये वी आ गया। अब मैं इसको कंप्लीट कर रहा हूँ, बस ये हो गया है, ठीक है। ये वाला एक्सप्रेशन इतना आ गया है। अब देखो क्या करना है, अब वापस से Q equals to C V वाली बात, ठीक है। Q को यहाँ से अकेला रखूँ अगर मैं, Q equals to ये पूरा उधर भेज देता हूँ, two pi epsilon naught L upon L N B upon A into V. V तो पहले से इधर था, ये पूरा मैंने इस, इसकी तरफ भेजा। यानी अगर इस इक्वेशन को और इस इक्वेशन को कंपेयर किया जाए, इस इक्वेशन को और इस इक्वेशन को कंपेयर किया जाए अगर, तो ये तो सीधी सीधी सी बात बन रही है यार। कैपेसिटेंस यानी स्फेरिक, अ, Cylindrical Capacitor के लिए कैपेसिटेंस आ गई two pi epsilon naught L L N B upon A. तो ये मेरे पास Cylindrical Capacitor की कैपेसिटेंस आ गई है, ठीक है। Cylindrical Capacitor की कैपेसिटेंस ये आ गई है, ठीक है। होपफुली ये दोनों चीज़ें आप लोगों को समझ आई होंगी और अच्छी हैं, इजी हैं। अगर आते हैं तो पाँच नंबर में आते हैं एग्ज़ाम में, ठीक है। और बाकी धन्यवाद, अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों को रिकमेंड कर देना। और बाय बाय, टेक केयर, नमस्ते, बाय।